हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक और वीडियो लेकर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले MI VS RR के बीच की मैच के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, कुछ प्लेयरों के स्टैट्स और कुछ और स्टैट्स भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अच्छी खासी एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो, माई इलेवन सर्कल का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में आपको आपको मैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स भी दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। टाटा आईपीएल 2022 की ये मैच है, यानी इंडियन प्रीमियर लीग की मैच है दोस्तों, और ये मैच नंबर 9 है। Mumbai Indians versus Rajasthan Royals के बीच, यानी MI VS RR के बीच ये मैच है। डेट और टाइमिंग की अगर बात करें तो सेकंड ऑफ अप्रैल को ये मैच है, दोपहर को साढ़े तीन बजे। जी हाँ दोस्तों, कल दोपहर को ये मैच है, क्योंकि सैटरडे संडे फिर से डबल हेडर होने वाला है दोस्तों। तो पहली मैच रहेगी ये Mumbai Indians versus Rajasthan Royals के बीच। वेन्यू की अगर बात करें तो doctor D Y Patil sports academy Navi Mumbai है। अगर बात करें आप ये मैच लाइव कहाँ पे देख सकते हैं तो ज़रूर आप लाइव देख सकते हैं स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर और हॉटस्टार पर भी ये मैच अवेलेबल रहेगा। बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट हिस्से की, जो मैच का रहता है वो रहता है pitch report. The D Y Patil ground has a pitch that's best of resolves bounce or to the bowlers but often the state true. We can expected matches that produce score in the vicinity uh, 160 to 170 standard fare. Overall, it is a surface that has help offer to both the department. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि पिच दोनों के लिए अच्छी मददगार साबित हो सकती है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों के लिए अच्छी साबित हो सकती है और कुल मिला के यहाँ पे 160 से 70 का स्कोर बन सकता है, तो काफ़ी बढ़िया साबित हो सकता है। तो यहाँ पे ऑफकोर्स फिर से कहूँगा, जो भी टॉस जीतेगा पहले गेंदबाजी का फैसला ले सकता है, क्योंकि ड्यू का काफ़ी इम्पैक्ट यहाँ पे रह सकता है। तो इसीलिए जो भी टॉस जीतेगा पहले गेंदबाजी का फैसला ले सकता है। अगर बात करें फर्स्ट इनिंग के एवरेज टोटल की, तो यहाँ पे 147 का यहाँ पे रहता है इस ग्राउंड पे फर्स्ट इनिंग का एवरेज टोटल। लेकिन यहाँ पे एक और रिकॉर्ड देखना काफ़ी ज़रूरी हो दोस्तों, कि यहाँ पे बैटिंग सेकंड करने वाले टीम काफ़ी ज़्यादा बार जीतती है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे कि 80 परसेंट लोग मतलब 80 परसेंट मैचेज जिन्होंने बैटिंग सेकंड की है उन्होंने जीती है। तो यहाँ पे चेस करना ज़्यादा बेटर साबित होगा। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकते हैं। ऑफकोर्स ईशान किशन, रोहित शर्मा, यहाँ पे कर सूर्य कुमार यादव की एंट्री होने वाली है, Harmanpreet Singh, Kieron Pollard, Tim David, Daniel Sams, Murugan Ashwin, Jasprit Bumrah, Tymal Mills और बंसिल थम्पी। तो यहाँ पे एक ही चेंज हमें को देखने को मिल सकता है, सूर्य कुमार यादव कल अपनी टीम में वापस आने वाले हैं। अब बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की प्रोबेबल इलेवन की किस तरह से रहेगी, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। Yashasvi Jaiswal, Jos Buttler, Devdutt Padikkal, Sanju Samson, Hetmyer, Riyan Parag, Ashwin R Ashwin, Nathan Coulter Nile, Prasidh Krishna, Trent Boult और युजवेंद्र चहल। तो दोनों टीमें काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी कांटे की टक्कर हमें देखने को मिल सकती है। अब मैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। सो इसे हम टॉप पिक्स या हॉट पिक्स कहेंगे। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स है ईशान किशन। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है और पिछले मैच में उन्होंने दिखा भी दिया। उन्होंने लास्ट मैच में इक्यासी रन की ज़बरदस्त इनिंग खेली थी। हालांकि इनको हार का मुंह देखना पड़ा था, लेकिन काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग इन्होंने की थी। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, बंसिल थम्पी है। इन्होंने भी पहले मैच में काफ़ी इंप्रेस किया था और पहले ही मैच में उन्होंने तीन विकेटें ली थी। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों वो है सूर्य कुमार। इनके बारे में ज़्यादा कुछ बोलने की तो ज़रूरत है नहीं, लेकिन ये कल अवेलेबल है सिलेक्शन के लिए, तो ये काफ़ी ज़बरदस्त फैक्टर अच्छा माना जाएगा मुंबई इंडियंस के लिए, प्लस पॉइंट साबित होने वाला है, क्योंकि सूर्य कुमार यादव काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर सकते हैं। अगले जो हॉट पिक्स है दोस्तों वो है जॉस बटलर। इन्होंने भी पहले मैच में शुरुआत काफ़ी अच्छी की थी, पैंतीस रन बनाए थे, लेकिन उसके बाद वो आउट हो गए थे। लेकिन प्लेयर काफ़ी खतरनाक है, राजस्थान रॉयल्स की तरफ से हर बार ये अच्छा परफॉर्मेंस करते रहते हैं, तो इसीलिए इनको भी हॉट पिक्स में रखना ज़रूरी है। ऑफकोर्स संजू सैमसन की अगर बात करें तो ये भी हमारे हॉट पिक्स है। हर साल ये कुछ शुरुआत के कुछ मैचेस काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करते हैं, तो अभी ये उनका दूसरा ही मैच रहने वाला है और उन्होंने पहले ही मैच में पचपन रनों की अच्छी पारी खेली थी, तो इनको भी हम हॉट पिक्स में ज़रूर रखेंगे।
हमारे अगले जो हॉट पिक्स है दोस्तों वो है ट्रेंट बोल्ट। इन्होंने भी पहले ही मैच में काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी की थी और दो विकेटें लेने में कामयाब रहे थे। इसके बाद एक और हॉट पिक्स यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, लेकिन वो है प्रसिद्ध कृष्णा। दोस्तों काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी की थी और उन्होंने भी काफ़ी अच्छी विकेट निकाली थी, तो प्रसिद्ध कृष्णा को भी अपनी टीम में ज़रूर लीजिएगा। तो ये कुछ हॉट पिक्स थे हमारे, जिससे कि आप अपनी एक खुद की अच्छी खासी विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। और अब चलते हैं, हमें ड्रीम इलेवन पे चलना है और देख लेना तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं और हम मुंबई वर्सेस राजस्थान रॉयल्स के मैच के बारे में बात कर रहे हैं, जिसको मैंने अभी हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएट टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना किसको नहीं लेना, आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं विकेट कीपिंग में हमारे पास काफ़ी अच्छे अच्छे, मतलब एक को भी छोड़ना थोड़ा मुश्किल है, ऐसे तीन कीपर है हमारे पास। और अभी फ़िलहाल मैंने पहली टीम में तीनों को ले लिया है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले जॉस बटलर है, उसके बाद संजू सैमसंग है और ईशान किशन है। तो इन तीनों में से किसी को भी बाहर रखना काफ़ी मुश्किल है, तो इसीलिए पहली टीम में मैं इन तीनों के साथ ज़रूर जाऊँगा, क्योंकि तीनों की तीनों काफ़ी खतरनाक बल्लेबाजी करते हैं और अपनी टीम के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होते हैं। तो इसके बाद बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे चार बल्लेबाजों के साथ में जाने वाला हूँ रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव को ऑफकोर्स मैं लूँगा, ये हमारे लिए ट्रंप कार्ड साबित हो सकते हैं। देवदत्त पडिक्कल को ऑफकोर्स मैं लूँगा और चौथे जो है टी वर्मा को मैंने इस टीम में लिया है, क्योंकि मुझे आठ क्रेडिट का कोई एक बंदा चाहिए था जिससे कि मुझे क्रेडिट मतलब टीम सिलेक्ट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो और अब चलते हैं ऑलराउंडर्स पर। तो ऑलराउंडर में मैं यहाँ पे जा रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ रियान पराग के साथ, क्योंकि मुझे ये भी आठ क्रेडिट में मिल रहे हैं और काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, बैटिंग भी अच्छी खासी कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर इनको गेंदबाजी भी दी जाती है, तो इसीलिए इनको लिया है दोस्तों। काफ़ी बढ़िया टीम बनने वाली है। गेंदबाजी की बात करें तो युजवेंद्र चहल को ऑफकोर्स लूँगा, ट्रेंट बोल्ट को मैं लूँगा। यहाँ पे मैं जसप्रीत बुमराह के साथ अभी फ़िलहाल इस टीम में नहीं जाऊँगा, क्योंकि काफ़ी बड़े बड़े नाम है, तो यहाँ पे प्रसिद्ध कृष्णा को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। इन तीनों ने पहले मैच में काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था, तो इन तीनों को ज़रूर मैं अपनी टीम में शामिल करूंगा। अब चलते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे पहले मैंने कैप्टन बनाया है संजू सैमसन को, जी हाँ दोस्तों, और वाइस कैप्टन बनाया ईशान किशन को। टीम प्रीव्यू करते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास तीन कीपर है यहाँ पे। जॉस बटलर को भी मैंने ले लिया है, संजू सैमसन को भी मैंने ले लिया है, ईशान किशन को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर बात करें तो रोहित शर्मा है मेरे पास, सूर्य कुमार यादव है, देवदत्त पडिक्कल है और टी वर्मा है। इस तरह से चार अच्छे खासे बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। चारों के चारों बेस्ट है, ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो हमारे पास यहाँ पे एक ही ऑलराउंडर है, जैसे कि आप देख पा रहे रियान पराग को ही मैंने लिया है, बाकी किसी और को मैं अभी इस टीम में ऑलराउंडर में नहीं लेने वाला हूँ। गेंदबाजी में मेरे पास काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, जैसे कि आप देख पा रहे मैंने युजवेंद्र चहल को लिया है, ट्रेंट बोल्ट को लिया है, प्रसिद्ध कृष्णा को लिया है। तो यहाँ पे अगर आप चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं। किसी एक को अगर ड्रॉप करते हैं तो प्रसिद्ध कृष्णा को यहाँ पे अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो कुल मिला के हमारी टीम काफ़ी बेहतर हो चुके हैं। ऑफकोर्स कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो यहाँ पे संजू सैमसन को कैप्टन बना रहा हूँ। इन्होंने भी पहली मैच में काफ़ी ज़बरदस्त 50 बनाई थी और वाइस कैप्टन ईशान किशन को बना रहा हूँ। इन्होंने भी इक्यासी रन बनाए थे पहली मैच में। दोनों की दोनों काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करके आए हैं। लेकिन भरोसेमंद अगर देखा जाए तो संजू सैमसन थोड़े ज़्यादा लगते हैं ईशान किशन से, क्योंकि ईशान किशन काफ़ी ज़बरदस्त धुआंधार बल्लेबाजी के चक्कर में आउट भी हो सकते हैं। तो संजू सैमसन को मैंने कैप्टन बनाया है, काफ़ी लोगों ने ईशान किशन को बनाया है, लेकिन मैं संजू सैमसन के साथ जाना चाहूँगा। अगर आप उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, ईशान किशन को कैप्टन और संजू सैमसन को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते हैं। और अगर नहीं भी करते तो आप अगर मल्टीपल टीम लगाते हैं तो दूसरी टीम में ज़रूर कहीं ना कहीं ईशान किशन को कैप्टन बनाइएगा। तो इस टीम को ऑफकोर्स मैं कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी बेटर है, स्मॉल लीग के लिए भी बेटर है, दोनों लीगों के लिए काफ़ी बेहतर टीम है। आप दोनों लीगों के लिए इस टीम को यूज़ कर सकते हैं और ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, या फिर स्मॉल लीग तो ज़रूर जीत सकते हैं। तो कुल मिला के हमारी पहली टीम काफ़ी बेहतर हो चुकी है। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो ऑफकोर्स यहाँ पे देख सकते हैं मैंने शुरुआत में ही यहाँ पे एक ज़बरदस्त यानी सरप्राइजिंग चेंज कर लिया है। जॉस बटलर और संजू सैमसन के साथ तो मैं जा रहा हूँ कीपिंग में, लेकिन इस टीम में मैं ईशान किशन को ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि क्रेडिट की काफ़ी दिक्कत आ रही है और ये हमें साढ़े नौ क्रेडिट में मिल रहे हैं तो हमें ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा हेवी डिसीजन मुझे लेना पड़ रहा है। अब चलते हैं बैटिंग पर। रोहित शर्मा है मेरे पास, सूर्य कुमार यादव है। पिछले टीम में हम हेटमायर को नहीं ले पाए थे, उन्होंने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, तो इनको भी ले ले रहा हूँ। और देवदत्त पडिक्कल तो हमारे पास है ही ऑलरेडी। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो फिर से रियान पराग के साथ ही जाने वाला हूँ क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त टफ डिसीजन हमें लेने पड़ रहे हैं यहाँ पे। तो इस बार फिर से मैं सिर्फ और सिर्फ रियान पराग के साथ ही जाऊँगा। अगर गेंदबाजी की बात करें तो मैंने इस बार चार गेंदबाजों को लिया है, यजुवेंद्र चहल को लिया है, जसप्रीत बुमराह को पिछले टीम में नहीं ले पाए थे तो इनको भी ले रहा हूँ, और इसके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा और बंसिल थम्पी, इन तीन चारों को मैंने इस टीम में ले लिया है। चारों के चारों ज़बरदस्त गेंदबाज है और ज़रूर आप इन चारों को लेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग ज़रूर कर सकते हैं। फिर से हमारे क्रेडिट खत्म हो चुके हैं, अब चलते कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जॉस बटलर को कैप्टन बनाया और रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन बनाया। टीम प्रीव्यू फिर से करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास इस बार दो ही कीपर है, जॉस बटलर और संजू सैमसन। इसके अलावा किसी और कीपर को मैंने अभी नहीं लिया है। ईशान किशन को ड्रॉप मैंने किया है, थोड़ा रिस्की है लेकिन हमें करना पड़ने वाला है दोस्तों। उसके बाद मेरे पास रोहित शर्मा है, सूर्य कुमार यादव है, शिमरॉन हेटमायर है, देवदत्त पडिक्कल है। इस तरह से चार अच्छे खासे बल्लेबाज है। तो बात करें ऑलराउंडर्स की तो रियान पराग को ही लूँगा मैं, काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेलते हैं और हमें सिर्फ आठ क्रेडिट में मिल रहे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो इस बार चार गेंदबाजों के साथ मैं जा रहा हूँ। ऑफकोर्स युजवेंद्र चहल है, जसप्रीत बुमराह को पिछले टीम में नहीं ले पाए थे उनको ले रहा हूँ, प्रसिद्ध कृष्णा और बंसिल थम्पी। इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है, जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, काफ़ी अच्छी आपको अर्निंग हो सकती है, ये काफ़ी अच्छे विकेटें आपको निकाल के दे सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। फिर से कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो देख सकते हैं जॉस बटलर को कैप्टन और रोहित शर्मा को मैं वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों और दोनों की दोनों ओपनिंग के लिए आते हैं तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं हमारे लिए। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, रोहित शर्मा को कैप्टन और बटलर को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप कहीं ना कहीं दूसरी टीम में ज़रूर रोहित शर्मा को भी कैप्टन बनाइएगा, क्योंकि वो भी काफ़ी खतरनाक बल्लेबाज है और काफ़ी अच्छे फॉर्म में लगे थे पहली मैच में। हालांकि ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाए लेकिन शॉट्स अच्छे लग रहे थे उनके भी। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी खतरनाक बन चुकी है। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको ज़्यादा अर्निंग करनी है तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, और अगर आप स्मॉल लीग जीत कर खुश होना चाहते हैं तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। दोनों के लिए बेस्ट टीम है। आप आ, ऐसा भी कर सकते हैं, एक टीम ग्रैंड, इस टीम पर एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग भी लगा सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तीसरी और आखिरी टीम में मैंने फिर से तीनों कीपर को वापस शामिल कर लिया है, जॉस बटलर को ले लिया, संजू सैमसन को ले लिया और ईशान किशन को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इसके अलावा कोई और कीपर है नहीं। इस तरह से तीन कीपर हमने ले लिए। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में मैंने यहाँ पर रोहित शर्मा को ले लिया है, सूर्य कुमार और हेटमायर को दोनों को ड्रॉप कर दिया है, देवदत्त पडिक्कल को वापस ले रहा हूँ यहाँ पे। उसके बाद यशस्वी जायसवाल को हम एक टीम में कम से कम ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया सीज़न गया था पिछला सीज़न उनका, तो इनको भी एक टीम में कम से कम ज़रूर लीजिएगा। और टी वर्मा को वहाँ पे मैं यहाँ पे वापस ले रहा हूँ। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी अच्छे और ख़तरनाक बनने वाली है दोस्तों।
अगर आप चाहे तो टीम डेविड को भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल नहीं करूँगा। ऑलराउंडर्स की बात करें तो केरन पोलार्ड को अभी तक एक भी टीम में मैं नहीं ले पाया था, तो इस टीम में मैं केरन पोलार्ड के साथ ज़रूर जाऊंगा। काफ़ी खतरनाक बल्लेबाज है और गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो इनको भी एक आध टीम में तो हम ज़रूर ले सकते हैं और ज़्यादा टीमों में भी आप इनको ले सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है। डी सैम को भी अगर आप ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ़िलहाल उनके साथ नहीं जाने वाला। गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स युजवेंद्र चहल को मैंने ले लिया है। यहाँ पे मैं जसप्रीत बुमराह और ट्रेंट बोल्ट के साथ नहीं जा रहा हूँ, लेकिन इसके अलावा मेरे पास प्रसिद्ध कृष्णा और बंसिल थम्पी को भी मैंने इस टीम में ले लिया है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे मुरुगन अश्विन को भी कहीं ना कहीं ट्राई कर सकते हैं, तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को भी अभी कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं यशस्वी जायसवाल को बनाया और देवदत्त पडिक्कल को वाइस कैप्टन बनाया। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बड़ा डिसीजन है, लेकिन इसके फ़ायदे मैं आपको आगे ज़रूर बताऊंगा, उससे पहले टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं फिर से मैंने यहाँ पर तीन कीपर को ले लिया है, मेरी क्रेडिट फिर से ख़त्म हो चुकी है। तीन कीपर कुछ इस तरह से, जॉस बटलर, संजू सैमसन, ईशान किशन, इस तरह से तीन अच्छे खासे कीपर है। तीनों को में से किसी को भी छोड़ना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो पहली टीम में भी मैंने इन तीनों को लिया था, अब भी इस टीम में भी ले रहा हूँ। सेकंड टीम में मैंने ज़रूर ईशान किशन को ड्रॉप किया था। अगर बात करें बैटिंग की तो फिर से मेरे पास रोहित शर्मा, देवदत्त पडिक्कल है और टी वर्मा को भी लिया है, लेकिन यशस्वी जायसवाल को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, उनको ज़रूर मैं इस टीम में शामिल कर लूँगा। इसके बाद ऑलराउंडर्स की बात करें तो केरन पोलार्ड को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में ज़रूर उनको भी ले लूँगा। और गेंदबाजी में मेरे पास तीन अच्छे खासे ऑप्शन है, वो है युजवेंद्र चहल, प्रसिद्ध कृष्णा और बंसिल थम्पी। अगर आप ट्राई करना चाहें तो युजवेंद्र चहल के जगह पे आप आर अश्विन, माफ़ कीजिएगा, मुरुगन अश्विन को भी ले सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी खतरनाक बन चुके हैं। इस टीम को भी आप ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों जगह पे आपको ये टीम जय जीत दिला सकती है। ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं, स्मॉल लीग भी जिता सकते हैं, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो ज़रूर करा सकती है। तो इसीलिए इस तरह से थोड़ी हटके लेकिन काफ़ी खतरनाक टीम आप लगा सकते हैं। ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बढ़िया टीम है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की मैं जैसे कि आप बता रहा था कि काफ़ी ज़बरदस्त दोनों के दोनों है। यशस्वी जायसवाल को कैप्टन और देवदत्त पडिक्कल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, इनको मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने का सबसे बड़ा रीज़न तो ये है कि प्लेयर काफ़ी अच्छे, सबका ध्यान रहेगा बटलर पर, संजू सैमसन पर, ईशान किशन पर, रोहित शर्मा पर, सूर्य कुमार यादव पर, पर इन दोनों पर काफ़ी कम लोगों ने दाव लगाया होगा एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। और अगर ये ऐसे बंदे कि ये सक्सेस हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि ये काफ़ी रिस्की है, दोनों काफ़ी पिछले साल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हैं और ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इनके वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं।
तो इसीलिए यशस्वी जायसवाल को कैप्टन और पडिक्कल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप उल्टा करना चाहे देवदत्त पडिक्कल को कैप्टन और जायसवाल को वाइस कैप्टन तो भी आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं ऐसे ही रखूँगा। और अगर आप इस टीम में भी चेंज नहीं करेंगे और अगर आप मल्टीपल टीम लगाते हैं और भी ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो कहीं ना कहीं देवदत्त पडिक्कल को भी कैप्टन ज़रूर बनाइएगा। इसके अलावा रोहित शर्मा को भी आप कहीं ना कहीं कैप्टन बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आप गेंदबाजी में भी किसी को कैप्टन बनाएंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी अच्छी बन चुकी है। फिर से इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों लीगें एक एक लीग भी इस पर भी आप लगा सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, वैसे तो काफ़ी मुश्किल है, लेकिन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करेंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको ये तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो उसके बारे में मैं आपको टेलीग्राम पे बता सकूँ कि किसको ड्रॉप किया गया है और आप उनकी जगह पे किसको ले सकते हैं। और इसके अलावा भी कोई अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकूँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।